आज मैं लेकर आई बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ते की रेसिपी। तो आज हम इसे बनाएँगे कच्चे आलू और सूजी के साथ। तो ये इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, कुरकुरा और एकदम चटपटा सा लगता है। तो आप चलिए इसे बनाना शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे एक पैन को अच्छे से गर्म कर लेना है मीडियम फ्लेम पे। और जैसे ही यहाँ पे पैन अच्छे से गर्म हो जाता है तो इसमें हम डाल देते हैं एक छोटी चम्मच तेल और तेल को भी हम अच्छे से गर्म कर लेते हैं। और इसमें हम डाल देते हैं आधी छोटी चम्मच जीरा। आप चाहे तो राई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं कुछ सेकंड के लिए। जैसे यहाँ पे थोड़ा सा जीरा फ्राई हो जाता है तो इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं पानी। तो यहाँ पे हमें डेढ़ कप पानी डाल देना है, क्योंकि हम यहाँ पे 1 कप सूजी का इस्तेमाल करने वाले हैं, तो इसलिए यहाँ पे हमें डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल कर लेना है। और इसी के साथ इसमें हम डाल देते हैं आधी छोटी चम्मच नमक, या फिर नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और नमक को भी एक बार अच्छे से मिला लेते हैं। तो इस पानी में हमें एक अच्छा सा उबाल लाना है। तो आप चाहे तो यहाँ पे मीडियम फ्लेम रख सकते हैं या फिर हाई फ्लेम पे भी इसे गर्म कर सकते हैं। सूजी और आलू से बनने वाली रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। दो से तीन मिनट के बाद पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है, तो इसमें हम डाल देते हैं सूजी। तो यहाँ पे मैंने ये नॉर्मल बारीक वाला सूजी लिया है, आप चाहे तो बड़ा वाला सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमें इस सूजी को पानी में डाल देना है। तो एक हाथ से हमें लगातार चलाते हुए इसे डाल देना है और एक हाथ से हमें सूजी थोड़ा थोड़ा करके डाल देना है। और इस स्टेज पे हमें गैस को एकदम लो कर देना है और इसे अच्छे से मिलाते रहना है। नहीं तो क्या होता है ना, जो सूजी है इसकी गुठलियाँ बन जाते हैं और ये प्रॉपरली अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने एक हाथ से अच्छे से मिलाते हुए और दूसरे हाथ से मैंने अच्छे से सूजी को डालते हुए मिक्स कर रही हूँ। तो इसी तरीके से आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और हमें यहाँ पे इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लेना है, या फिर तब तक पकाए जब तक ये जो सूजी एक अच्छा सा डो फॉर्म में आ जाए। तो यहाँ पे हमें सूजी को पकाने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता है, लेकिन यहाँ पे हमें याद रखना है कि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना बने। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लगातार चलाते हुए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पे ये अच्छे से डो फॉर्म में आने लगा है। तो इसे हम फिर से एक आधा मिनट के लिए अच्छे से पका लेते हैं। सूजी से बनने वाला ये नाश्ता आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आ जाएगा। तो यहाँ पे मुझे लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो सूजी है वो अच्छे से डो फॉर्म में आ चुका है। तो हमें यहाँ पे इसे इतना ही पका लेना है। तो अब इस स्टेज पे हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे एक प्लेट में निकाल देते हैं। तो हमें यहाँ पे इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेना है, पूरा ठंडा नहीं करना है, ये हल्का गर्म रहे तो इतना ही हमें यहाँ पे इसे ठंडा कर लेना है। जब तक यहाँ पे ये सूजी का मिश्रण ठंडा होता है तब तक हम बनाते हैं इसकी फिलिंग। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने सेम पैन लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं दो चम्मच तेल और तेल को भी हम अच्छे से गर्म कर लेते हैं। जैसे ही यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म हो जाता है तो इसमें हम डाल देते हैं आधी छोटी चम्मच जीरा, साथ में ही डाल देते हैं आधी छोटी चम्मच राई और इसके साथ इसमें हम डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच इतना हींग। हींग डाइजेशन में हेल्प करता है। अब हम यहाँ पे इन सबको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पे इसे कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेना है और इस स्टेज पे हमें गैस को मीडियम रखना है। अब इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन। तो यहाँ पे मैंने चॉप करके डाल दिया है, आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन अदरक लहसुन चॉप करके डालने से खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हमें यहाँ पे कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेना है ताकि जो अदरक और लहसुन है इसका कच्चापन निकल जाए।
तो अब इसमें हम डाल देते हैं प्याज। तो यहाँ पे मैंने एक प्याज को बारीक चॉप कर लिया है। अब हम यहाँ पे इसे भी अच्छे से मिला लेते हैं और इसे हमें दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेना है या फिर तब तक भूने जब तक जो प्याज है दिखने में थोड़ा सा सॉफ्ट दिखे। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं और प्याज भी थोड़ा सा सॉफ्ट बन चुका है। तो इसमें हम डाल देते हैं टमाटर। तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक चॉप कर दिया है और इसे भी हमें दो मिनट तक अच्छे से पका लेना है तब तक जब तक Tomato है जो थोड़ा सा सॉफ्ट बन जाए। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुका है और टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो इसके बाद हम इसमें फ्लेवर्स ऐड कर लेते हैं, मतलब थोड़े से मसाले ऐड कर देते हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल देते हैं और इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर या फिर तीखा कम ज़्यादा आप अपनी पसंद के हिसाब से कर सकते हैं। और साथ में ही डाल देते हैं आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देते हैं। और इसी के साथ इसमें हम डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर। और अब हम यहाँ पे इन सबको अच्छे से मिला लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसमें से तेल भी निकलना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिया है। तो, तो यहाँ पे ये कच्चे आलू है और इसे मैंने ग्रेट कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने इसे पानी से एक बार अच्छे से धो लिया है ताकि इसके ऊपर जो स्टार्च रहता है वो पूरी तरीके से निकलना चाहिए। अब हम यहाँ पे इसे अच्छे से निचोड़ लेते हैं। तो इसके बाद हम यहाँ पे इसे मसाले में यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से निचोड़ लिया है। अब हम यहाँ पे ये पूरा आलू को मसाले में डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आलू को अच्छे से ग्रेट करने से आलू का मसाला दिखने में बहुत ही टेस्टी दिखता है और बहुत ही शानदार दिखता है। अब इसमें हम डाल देते हैं नमक। तो यहाँ पे हमें एक छोटी चम्मच इतना नमक डाल देना है या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। नमक को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे हमें तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पका लेना है ताकि हमें यहाँ पे आलू को थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना है। हमें यहाँ पे आलू को थोड़ा सा क्रंची ही रखना है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, नहीं तो इसका टेस्ट थोड़ा सा चेंज हो सकता है। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पे हमारे जो आलू है परफेक्टली सॉफ्ट बन चुका है। तो इसी तरीके से यहाँ पे मुझे लगातार चलाते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पे हमारे परफेक्टली स्टफिंग का मसाला बनकर तैयार है और दिखने में भी एकदम लाजवाब दिखने लगा है। अब इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच Chaat masala powder. इससे नाश्ता का टेस्ट बहुत ही चटपटा सा लगता है। और लास्ट में हम डाल देते हैं धनिया पत्ता। तो यहाँ पे मैंने इसे बारीक चॉप करके डाल दिया है। अब हम यहाँ पे चाट मसाला और धनिया पत्ता को अच्छे से मिला लेते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारे एक चटपटा सा स्टफिंग का मसाला परफेक्टली बनकर तैयार है। अब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देते हैं और इस मसाले को थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। मसाला ठंडा होता है तब तक हम यहाँ पे एक स्लरी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो, तो हमें यहाँ पे एक बाउल लेना है। अब इसमें हम डाल देते हैं एक चौथाई कप मैदा। आप चाहे तो स्लरी गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स डाल देते हैं, एक चम्मच सफेद तिल डाल देते हैं। इससे जो नाश्ता है एकदम क्रंची और कुरकुरा बनता है। एक चम्मच कसूरी मेथी डालना है तो इसे थोड़ा सा क्रश करके डाल देते हैं। कसूरी मेथी डालने से दिखने में बहुत ही टेस्टी दिखता है। अब लास्ट में इसमें हम डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच नमक या फिर नमक आप अपने पसंद के हिसाब से डालें। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल देते हैं और इसका एक फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का स्लरी बनाकर तैयार कर लेते हैं।
तो ये देखिए यहाँ पे मैंने स्लरी को अच्छे से बना लिया है। तो इतना कंसिस्टेंसी का हमें यहाँ पे स्लरी बनाकर तैयार कर लेना है कि जो ये स्लरी है वो स्पून को अच्छे से कोट हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पे हमें इस तरीके से इतना ही स्लरी को पतला रखना है। ये स्पून को अच्छे से कोट हो रहा है, इसका मतलब यहाँ पे हमारा स्लरी एकदम परफेक्ट है। तो अब चलते हैं अगले प्रोसेस में। तो यहाँ पे ये सूजी का मिक्सचर थोड़ा सा गर्म है, तो यहाँ पे ये पूरा ठंडा नहीं हुआ है, तो हम यहाँ पे इसे अच्छे से गूंद लेते हैं। तो अगर यहाँ पे आपको हाथों पे चिपक रहा है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमें यहाँ पे पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है और इसे अच्छे से एकदम सॉफ्ट और चिकना हो जाए तब तक हमें यहाँ पे इसे अच्छे से गूंद लेना है। तो यहाँ पे हमारे सूजी का डो एकदम परफेक्टली बनकर तैयार है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा मोटा पोर्शन लेते हैं और इसे हाथों में लेके थोड़ा सा चिकना कर लेते हैं। तो अब हम यहाँ पे इसे बेल लेना है। अब हमें यहाँ पे रोलिंग बोर्ड पे थोड़ा सा सूखा आटा डाल देना है और ये डो के ऊपर थोड़ा सा इसे लगा देना है और इसे हमें यहाँ पे बेल लेना है। जैसे हम चपाती बेलते हैं ना, उससे थोड़ा सा मोटा हमें यहाँ पे इसे बेल कर तैयार कर लेना है। अगर आपको लग रहा है कि ये बेलन को चिपक रहा है तो आप इसके ऊपर सूखा आटा डाल सकते हैं और इसे अच्छे से बेलना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से बेल लिया है और इसकी मोटाई मैंने कितनी रखी है तो ये यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे हमें इतना ही मोटा रखना है, इससे ज़्यादा हमें यहाँ पे मोटा नहीं रखना है और इसे ज़्यादा हमें पतला भी नहीं करना है। तो यहाँ पे मैं चाकू से स्क्वायर शेप में इसे कट कर देती हूँ। तो हमें यहाँ पे इसे स्क्वायर शेप में कट कर लेना है और ये साइड का आटा है इसे निकाल देना है और इसे इसे फिर से हम बेल लेते हैं। और यहाँ पे ये स्क्वायर शेप में आ जाने के बाद हमें यहाँ पे इसे फिर से चार भागों में इसे कट कर लेना है। अब इस शीट में हम फिलिंग को फिल कर लेते हैं। तो हमारे यहाँ पे फिलिंग अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे सेंटर में रख देते हैं। तो हम यहाँ पे इस, इसके किनारे पे पानी लगा देते हैं और इसे अच्छे से फोल्ड कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इस तरीके से इसे अच्छे से फोल्ड कर लिया है। पानी लगाने से ये अच्छे से चिपक जाता है और ये तेल भी, भी नहीं निकलता है। तो इसलिए यहाँ पे हमें इसे अच्छे से पानी लगा के सारे एंड्स को अच्छे से चिपका देना है। अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पे शेप बिगड़ चुका है तो आप यहाँ पे रोलिंग बोर्ड पे इसे थोड़ा सा टैप कर सकते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे हमारा एक पॉकेट परफेक्टली बनकर तैयार है। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे दूसरे शीट के ऊपर भी अच्छे से पानी लगा देते हैं और इसे भी हम अच्छे से फोल्ड कर लेते हैं। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे सारे शीट्स को अच्छे से फोल्ड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे शीट्स को रेडी कर लिया है। तो अब हम यहाँ पे इसके ऊपर कट लगा लेते हैं ताकि ये दिखने में और भी बढ़िया दिखे। तो ये देखिए यहाँ पे हमें इस तरीके से इसे अच्छे से कट लगा देना है। हाफ हाफ इंच इतना छोड़ के इसके ऊपर थोड़ा सा कट लगा देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ना कि दिखने में कितना परफेक्टली दिखने लगा है। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे सारे शीट्स के ऊपर अच्छे से कट्स लगा देते हैं ताकि ये फ्राई हो जाने के बाद दिखने में और भी टेस्टी दिखे। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने सारे पॉकेट्स बनाकर उसके ऊपर बढ़िया सा कट लगा दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ना कि दिखने में कितना परफेक्टली दिखने लगा है। तो यहाँ पे पॉकेट्स भी रेडी है। तो हमें यहाँ पे स्लरी को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अब हम क्या करते हैं ना कि ये जो पॉकेट्स है स्लरी में अच्छे से डुबा देते हैं और इस पॉकेट को स्लरी में दोनों साइड से अच्छे से कोट कर लेना है। इस तरीके से आप चाहे तो इसके ऊपर भी स्लरी डाल सकते हैं या फिर आप इसे पलटा के भी डिप कर सकते हैं। और ये अच्छे से कोट हो जाने के बाद इसे स्पून में लेना है ताकि एक्स्ट्रा स्लरी है वो, वो निकल जाता है। तो इसे हम तुरंत फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने तेल को अच्छे से गर्म करने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पे मैं ये स्लरी में डिप किया हुआ पॉकेट को डाल देती हूँ। तो इसी तरीके से हमें यहाँ पे एक साथ में जितना बैठता है उतना हमें यहाँ पे पॉकेट्स को डाल देना है। और हमें यहाँ पे याद रखना है कि जो तेल है वो हाई फ्लेम पे ही गर्म करना है और हमें यहाँ पे गैस को भी हाई ही रखना है।
तो हमें यहाँ पे इसे अल्टा पलटा के दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे सारे चीज़ें पहले से ही पकी हुई है तो यहाँ पे हमें फ्राई करने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता है और यहाँ पे हमें इसे हाई फ्लेम पे ही पका लेना है। तो यहाँ पे कम से कम चार से पाँच मिनट लग सकता है इसे फ्राई करने के लिए। सबसे पहले हम इसे थोड़ा सा सेट कर लेते हैं ताकि ऊपर की स्लरी भी थोड़ी सी पक जाए, या फिर आप चाहे तो इसके ऊपर थोड़ा सा तेल भी डाल सकते हैं ताकि ये थोड़ा सा जल्दी फ्राई हो जाए। और एक साइड में अच्छे से फ्राई हो जाने के बाद इसे पलटा देना है और इसी तरीके से हमें यहाँ पे गोल्डन ब्राउन हो जाने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा जो नाश्ता है दिखने में कितना परफेक्टली दिखने लगा है और इसका कलर आप देख सकते हैं ना कि कितना बढ़िया ब्राउन कलर हो चुका है। तो इसका मतलब यहाँ पे हमारा जो ये नाश्ता है एकदम क्रिस्पी दिखने लगा है। तो इसे हम एक टिश्यू पेपर पे निकाल देते हैं या फिर आप चाहे तो इसे स्ट्रेनर पे भी निकाल सकते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा Oil है पूरी तरीके से निकल जाए। तो इसी तरीके से यहाँ पे मैंने सारे पॉकेट्स को अच्छे से फ्राई कर लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो नाश्ता है दिखने में कितना कलरफुल, कितना बढ़िया और कितना टेस्टी और कितना कुरकुरा दिखने लगा है। तो इसे मैं यहाँ पे आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ कि अंदर से कितना बढ़िया और बाहर से कितना क्रंची दिखने लगा है। तो ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आ जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ना कि तोड़ने के बाद अंदर का स्टफिंग कितना परफेक्टली दिखने लगा है, दिख रहा है ना एकदम टेस्टी। और हमने जो कट्स लगाए उसके वजह से ये नाश्ता दिखने में और भी बढ़िया शानदार दिखने लगा है। और यहाँ पे ये नाश्ता आप केचप के साथ खा सकते हैं या फिर आप चाहे तो ग्रीन चटनी के भी साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।